नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको हमारे चैनल संजीव टेकनोलोजी में चलिए आज इस वीडियो में जानते हैं कि मीवी F30 कैसा होता है और इसका अन्बॉक्सिंग करेंगे इसका फुल रिव्यू हम जानेंगे कैसे कनेक्ट होता है और यह क्या है मीवी F30 एक ड्यूपोर्ट्स है यानि एरबोर्ट्स है आप इसे परचेज कर सकते हैं फुलिपकार्ड या एमाजॉन से इसके बारे में हम फुल रिव्यू आपको आगे बाताते हैं चलिए दोस्तो आप जिसका इंतियार कर रहे थे आप अब वो समय आ गया है देखने के लिए मीवी ड्यूपोर्ट्स एप 30 के बारे में इस रिव्यू से जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं और लाइक नहीं किये हैं वीडियो को तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमें भी इंटर्टेन मिले कि आप देख सकते हैं और देख रहे हैं मेरे वीडियो को ताकि आपको अलग-अलग परकार के वीडियो और भी बना सकते हैं आई इसके बारे में जानते हैं इसका रिव्यू कैसा हो होता है एयर बोर्ट्स यानि आप ड्यूपोर्ट बोलते हैं F30 है ये इंडियन है और आगे जानते हैं ये कैसा होता है HD साउंड प्लेयर होता है इसमें Bluetooth 5.0 का होता है इसमें और फास्ट चार्जिंग यानि 10 मिट में आप इसे चार्ज कर सकते हैं और पूरे 42 गंटे तक आप इसे प्लेक बैक सुन सकते हैं गाने और ये इंडियन यहां पर आपको लिखा गया है ट्रूली इंडियन मेड इन इंडियन ठीक और पारफुल इसमें बैस है लॉंग टाइम बैटरी बैक अप है रहे इसका अन्बॉक्सिंग करते हैं और इसमें देखते हैं क्या मिलता है हमें यह रहा हमारा मीवी का F30 इसमें एक मेनू गाइट्स होता है और एक होता है वारेंटी कार्ड यह रहा आपका वेलकम किट और यह रहा मेनू गाइट्स इसमें और शारी जैनकारियां दी जाती है आप यहां पर देख सकते हैं और यह रहा हमारा मीवी का एर बोट्स डिव पोड बोलते हैं इसका नाम डिव पोड्स है एर बोट्स नहीं है यह देख सकते हैं आप इसमें दो डिवाइसे होती है और इसमें देखते हैं क्या मिलता है हमें इसमें एक डाटा केबल होता है और यह इसमें लगा होता है रबड़ और एक छोटा सा डाटा केबल होता है आयू इसको कनेक्ट करके देखते हैं यह कैसे कनेक्ट होता है यह ओन है यहां पर देख सकते हैं आप इसका लाइट जल रहा है यह एक से एक कनेक्ट हो जाता है इसके बाद आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं मोबाइल से यह कैसे कनेक्ट होता है यह रहा हमारा मोबाइल औ यहां से on करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं सर्चिंग में आ गया मीवी ड्यूपोर्ट एफ थार्टी इसको क्लिक किये यह प्यर होने के लिए रेडी हो गया है अनि किनेक्ट हो गया ठीक आप जब इसे सुनना चाहते हैं यह लेफ्ट और एक राइट होता है ठीक आप इसको अगर लेफ्ट वाले को प्रेस करके ऐसे प्रेस करते हैं तो आपको प्रेस करते रहते हैं तो आपका साउंड कम हो जाता है और इसको राइट वाले को जैसे प्रेस करके छोड़ देते हैं तो यह साउंड ज्यादा हो जाता है इसमें आप इस एयरबोट को दस मिट चार करें और पूरे 42 घंटे यूज कर सकते हैं तो धन्याबाद दोस्तों आपको हमारे वीडियो देखने के लिए और सारे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को ताकि आगे से आगे सेयर कर हो सकें झाल झाल